नमस्कार, ये KhasKhas है और देखने में क्रीम कलर की होती है और बिल्कुल बारीक बारीक सूजी के दाने जैसी होती है। इसकी तासीर ठंडी होती है। इसे KhasKhas को पोषक दाना के नाम से व पॉपी सीड के नाम से भी जाना जाता है। इसमें अच्छी मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है, फास्फोरस पाया जाता है, आयरन पाया जाता है, मैग्नीशियम, पोटेशियम पाया जाता है, फाइबर अच्छी मात्रा में पाया जाता है और भी अनेक ऐसे खनिज पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी होते हैं और बहुत सी बीमारियों में हमारे ये फ़ायदेमंद होता है। अब मैं आपको इसकी मात्रा बता देता हूँ। इसकी मात्रा आधा चम्मच से एक चम्मच सुबह शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह तीन से छः ग्राम का इस्तेमाल सुबह, तीन से छः ग्राम का इस्तेमाल शाम को आप बीमारी के अनुसार किसी भी चीज़ में मिला के इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह इसको बहुत से लोग ठंडई बना के पीना पसंद करते हैं, कुछ लोग इसकी खीर बना के खाना पसंद करते हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जो सब्जी में मिला के इसको खाना पसंद करते हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जो मेवे जो आते हैं ना, बादाम, काजू, अखरोट, उनके साथ इनको पीस के खाना पसंद करते हैं। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो जड़ी बूटियों में अपनी बीमारी के अनुसार जो उनकी जड़ी बूटियाँ इस्तेमाल होती हैं उन जड़ी बूटियों में इसको मिला के पीस के पाउडर के रूप में सुबह शाम गाय के दूध के साथ लेना पसंद करते हैं। किस बीमारी में किस चीज़ के साथ इस्तेमाल करना या अकेला इस्तेमाल करना आपके लिए कैसे फ़ायदेमंद होगा वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, जिसे आप इस्तेमाल करके पूरा लाभ उठा सकते हैं। जब पेट में गर्मी ज़्यादा हो जाती है ना तो मुंह में छाले पड़ जाते हैं, जीभ आ जाती है, तो ऐसे में इस पोषक दाना जिसे हम KhasKhas बोलते हैं, इसको पाउडर बना के स्वाद अनुसार देसी खांड मिला के सुबह शाम ठंडे पानी के साथ सुबह खाली पेट और शाम को खाना खाने के एक घंटे बाद इसका इस्तेमाल करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। मुंह के छाले और जीभ आने की समस्या से छुटकारा मिलता है। जिन लोगों को कब्ज की शिकायत है उन लोगों को कहना चाहूँगा, इसमें फाइबर अच्छी मात्रा में पाया जाता है। अगर इसको पीस के पाउडर बना के उस पाउडर में स्वाद अनुसार देसी खांड या गुड़ का पाउडर मिला के रात को सोने से दो घंटा पहले गाय के दूध के साथ इस्तेमाल करने से कब्ज जैसी समस्या दूर हो जाती है और पेट हमेशा साफ रहता है। जिन लोगों को नींद ना आने की समस्या तंग करती है, सोते भी है तो इधर उधर दिमाग घूमता रहता है, तो ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा कि KhasKhas 50 ग्राम 50 ग्राम धागे वाली मिश्री, इन दोनों को अलग-अलग पाउडर बना के मिला के एक से दो चम्मच रात को सोने से दो घंटा पहले गाय के दूध के साथ इस्तेमाल करने से दिमाग की खुश्की दूर होती है और नींद अच्छी आती है और उनको बहुत अच्छा लाभ भी मिलता है और दिमाग की नसों में ताकत भी मिलती है। जो लोग हृदय रोग से परेशान हैं उन लोगों को कहना चाहूँगा खसखस की ठंडाई बना के सुबह खाली पेट इस्तेमाल करना उनके लिए बहुत अच्छा लाभकारी है। ये दिल की गर्मी को ख़त्म करता है और घबराहट बेचैनी को दूर करता है, दिल की नसों को ताकत भी देता है। जिन लोगों की हड्डियां कमज़ोर है, हड्डियों में कैल्शियम की कमी है, हड्डियों में जो गाढ़ापन होता है वो ख़त्म होता चला जा रहा है, तो ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा खसखस का पाउडर बना के सुबह शाम गाय के दूध के साथ इस्तेमाल करने से हड्डियों का घनत्व बढ़ता है और हड्डियां मजबूत होती हैं। जिन लोगों को त्वचा से संबंधित बीमारियां तंग करती है, खारिश खुजली उनको बहुत ज़्यादा तंग करता है, चाहे वो दाद हो चाहे वो एक्जिमा हो, किसी भी तरह के चर्म रोग में अगर खसखस की ठंडाई सुबह खाली पेट पी जाती है तो उससे खून भी साफ होता है और त्वचा के रोग भी दूर होते चले जाते हैं। जिन लोगों के दिमाग की सोचने समझने की क्षमता कमज़ोर है या मान लीजिए कुछ भी कहीं रखते हैं तो भूल जाते हैं, ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा खसखस का पाउडर बना के उसमें बराबर की धागे वाली मिश्री का पाउडर डाल के सुबह शाम गाय के दूध के साथ इस्तेमाल करने से याददाश्त शक्ति बढ़ती है और कोई चीज़ भूलने की जो बीमारी होती है वो ख़त्म हो जाती है और सबसे बड़ी बात ये दिमाग की नसों को, कोशिकाओं को ताकत देता है। जिन लोगों के शरीर में जगह जगह दर्दें तंग करती है, जोड़ों में सूजन तंग करती है, उन लोगों को कहना चाहूँगा खसखस का पाउडर बना के सुबह शाम गाय के दूध के साथ इस्तेमाल करने से उनको बहुत अच्छा लाभ मिलता है। जोड़ों की सूजन व दर्दें खत्म होती चली जाती है, उनको बहुत अच्छा फायदा होता है क्योंकि इसके अंदर ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो जोड़ों की सूजन व जोड़ों के दर्द को ख़त्म करने में आपकी बहुत अच्छी मदद करेगा। जो लोग बार-बार बीमार पड़ते हैं, जिनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रणाली कमज़ोर हो जाती है, ऐसे लोगों को भी कहना चाहूँगा खसखस का पाउडर बना के गाय के दूध के साथ सुबह शाम इस्तेमाल करने से रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रणाली बढ़ जाएगी और बार-बार जो मौसम बदलता है या किसी भी अन्य कारण से बार-बार बीमार पड़ते हैं वो बीमार पड़ना बंद हो जाएंगे और बिल्कुल हमेशा स्वस्थ बने रहेंगे। जिन लोगों को दमे की शिकायत है, चाहे श्वास नली में, फेफड़ों में सूजन, इन्फेक्शन या एलर्जी या बलगम के कारण उनको सांस लेने में तकलीफ होती है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा खसखस का पाउडर बना के एक चम्मच सुबह शाम हल्दी वाले दूध के साथ इस्तेमाल करने से दमे की बीमारी में बहुत अच्छा लाभ मिलेगा और बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे। जिन लोगों के गुर्दे में पथरी की शिकायत है और पेशाब में जलन बनती है, पेशाब में रुकावट होती है, पेशाब में बार-बार इन्फेक्शन होता है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि खसखस के पाउडर से ठंडाई बना के सुबह शाम इस्तेमाल करने से, ख़ास तौर पे सुबह खाली पेट इसका इस्तेमाल करने से गुर्दे की पथरी पेशाब के रास्ते निकल जाती है और बार-बार होने वाला मूत्र नली या मूत्राशय में इन्फेक्शन बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। जिन लोगों के यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे बलगम जमा हुआ रहता है और छींकें आती हैं, सर्दी जुकाम तंग करता है, ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा खसखस 100 ग्राम, 10 ग्राम उसमें सफ़ेद मिर्च और 20 ग्राम उसमें हल्दी की गांठ, इन तीनों को मिला के पीस के सुबह शाम गाय के दूध के साथ इसका पाउडर इस्तेमाल करने से सभी तरह से जमा हुआ कफ बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, साइनस एलर्जी ख़त्म होती है और सर्दी जुकाम में बहुत अच्छा लाभ मिलता है। जो लोग खांसी से परेशान हैं, चाहे सूखी खांसी आती है चाहे बलगमी खांसी आती है, उन लोगों को कहना चाहूँगा 100 ग्राम सौंठ, 100 ग्राम हल्दी, 100 ग्राम खसखस, तीनों को पीस के पाउडर बना के एक चम्मच सुबह शाम गर्म दूध के साथ खाना खाने के एक घंटे बाद इस्तेमाल करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है और सभी तरह की खांसी बिल्कुल ख़त्म होती चली जाती है। बालों में किसी भी तरह की समस्या को दूर करने के लिए ठंडाई का इस्तेमाल जो खसखस का आपने करना है, सुबह खाली पेट इसका इस्तेमाल करने से आपको बालों की हर तरह की समस्या में बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। जिन लोगों के बराबर सिर में दर्द बना रहता है, हमेशा दर्द से परेशान रहते हैं और हमेशा कुछ कपड़ा बांध के रखते हैं, ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा खसखस का पाउडर सुबह शाम गर्म दूध के साथ, गाय के दूध के साथ इस्तेमाल करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है और सिर दर्द की समस्या जड़ से ख़त्म होती चली जाती है। खसखस के मैंने आपको इतने सारे फ़ायदे बताए तो कुछ नुकसान भी बता देता हूँ। इसका बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं है, इसका ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा हर चीज़ की नुकसानदायक होती है। कहते हैं ना, अति हर चीज़ की नुकसानदायक होती है। इसी तरह जो लोग शराब का इस्तेमाल करते हैं उन लोगों को खसखस का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, उनके लिए ये नुकसानदायक होता है। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।